जी हाँ दोस्तों, तो आगे हैं क्लास नाइन्थ के लेकर के हम shudh padarth और asudh padarth. तो आज की इस वीडियो में शुद्ध और अशुद्ध के बारे में फुल जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। दोस्तों आप सब जानते ही होंगे, जब हम मार्केट में जाते हैं तो लेते हैं क्या, बहुत चीज़ घी हो गया, दूध हो गया, आपको जूस इत्यादि अन्य चीज़ भी हम लेते हैं, तो उसमें आपको लिखा होता है सौ प्रतिशत शुद्ध, सौ प्रतिशत शुद्ध, यानी सब में लिखा होता है सौ प्रतिशत शुद्ध। ये क्या है? शुद्ध है। जी हाँ दोस्तों, ये शुद्ध है। लेकिन शुद्ध का मतलब क्या होता है? हम ये कह सकते हैं हम सामान्य भाषा में कि कोई फल है, कोई सब्जी या दूध है, उसमें अगर कोई कचरा नहीं पड़ा है तो हम कह सकते हैं कि वह शुद्ध है। नहीं, वैज्ञानिक के कारण ये शुद्ध नहीं है, क्योंकि हम लोग के वजह से वह शुद्ध नहीं है। वैज्ञानिक कारण वो शुद्ध क्या है? नहीं है। तो देखिए हम वैज्ञानिक कारण शुद्ध क्या मतलब क्या होता है, इसके विषय में हम चर्चा करेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, वैज्ञानिक कारण होता है कि कोई भी पदार्थ है जिसमें सभी जो कण है ना समान प्रकार के रहेंगे तो वो आपको हो जाते हैं shudh padarth. ठीक है, कोई भी मान लेते हैं कि पदार्थ है जिसमें एक समान कण होते हैं ना, तो वो होते हैं आपको shudh padarth. ठीक है, अब चलते हैं asudh padarth क्या होता है। अब बात करते हैं हम कि जो asudh padarth है ये क्या होता है। जी हाँ, सही समझे, शुद्ध पदार्थ में एक ही समान के कण थे तो वो आपको हो गए क्या, शुद्ध हो गए। और अशुद्ध में एक से अधिक प्रकार के कण होंगे तो वो हो गया आपको अशुद्ध, यानी उसको हम मिश्रित भी बोल सकते हैं। तो चलिए उदाहरणों के द्वारा हम समझते हैं। क्या आप नमक जानते हैं? क्या आप नमक जानते हैं? नमक में दो प्रकार के कण हैं, एक तो NaCl है, सॉरी एक तो Na है और एक तो Cl है। नमक में जो कण है सब एक ही प्रकार के हैं। नमक में जो कण है क्या है, एक ही प्रकार के हैं। तो आप तो कहेंगे एक तो सोडियम है और एक तो क्लोराइड है। तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है, नमक में जो कण है ना सब एक समान है। नमक में जो कण है सब एक समान है, तो वो आपको होते हैं shudh padarth. समझे? shudh padarth आप, मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे। तो एक और उदाहरण लेते हैं, एक और उदाहरण लेते हैं। माना कि हाँ, इससे पहले हम बताना भूल गए, और शुद्ध पदार्थ को हम किसी भी विधि द्वारा हम अलग नहीं कर सकते हैं। shudh padarth को किसी भी विधि द्वारा हम अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे NaCl था तो Na को अलग और Cl को अलग हम कभी नहीं कर सकते हैं, किसी भी विधि द्वारा अलग नहीं कर सकते हैं।
क्या आप और भी shudh padarth के पता लगा सकते हैं? जी हाँ, क्या आप चीनी, जल, सोना, हीरा जानते हैं? ये भी आपका होते हैं shudh padarth. क्या होते हैं ये? shudh padarth होते हैं। क्या मान लेते हैं एक और उदाहरण, आपके घरों में एक नमक की बोरिया है और एक बाजार में भी बोरिया है, क्या कौन शुद्ध पदार्थ है? जी हाँ दोस्तों, उसमें दोनों शुद्ध होंगे, क्योंकि नमक का जो कण होगा सब समान ही होते हैं, चाहे वो बाजार में रहे या कहीं भी रहे। ठीक है, तो नमक क्या है? एक शुद्ध पदार्थ है। नमक क्या है? एक शुद्ध पदार्थ है। तो आप समझ गए होंगे कि मतलब नमक क्या है, समझे। अब चलते हैं हम दोस्तों asudh padarth. अब चलते हैं हम asudh padarth क्या होता है। तो आप नमक को देखें तो क्या है? शुद्ध पदार्थ है। अब जाना है asudh padarth. जी हाँ दोस्तों, आप दाल जानते हैं, दाल में एक से अनेक चीज़ मतलब मिले हुए हैं। एक तो दाल में हल्दी मिला हुआ है, एक तो नमक मिला है, एक तो पानी मिला है, एक तो दाल मिला है किसी चीज़ का, तो वो हो गया आपको क्या? asudh padarth. यानी हम ये कह सकते हैं कि जिसमें दो या दो से अधिक चीज़ मिला हो तो वो हो गया आपको अशुद्ध। ठीक है, तो अशुद्ध और शुद्ध आप अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक है, अगर आप अशुद्ध के उदाहरण और चाहते हैं तो आपको हो गया पोटेशियम परमैंगनेट और पानी का घोल, चाय, मिट्टी, ये सब क्या है? asudh padarth है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी होगी। तो आज के विषय में हम शुद्ध और अशुद्ध जानें। अगले लेक्चर में हम अन्य चीज़ के विषय में बात करेंगे। तो आज के वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।